Hello and welcome to Mom's Diaries आज हम बात करेंगे अगर आपके बच्चे का एक भी दूद का दाथ नहीं निकला है तो आपको क्या करना चाहिए बच्चे की दूद के दाथ चार मैने से लेकर एक साल की उम्र के बीच में आते हैं तो ये बिल्कुल नॉर्मल है आपको इसमें चिंता करने की कोई बात नहीं है लेकिन अगर आपके बच्चे का एक भी दूद का दाथ एक साल की उम्र तक नहीं आता है तो इसे लेट टी दिंग कहा जाता है जिसकी कुछ कारण रहते हैं पहला है फैमिली हिस्ट्री हेरी रेट्री अगर बच्चे के माबाप के फैमिली में किसी के दाथ देर से आए है तो आपके बच्चे के भी दाथ देर से आएंगे दूसरा है खाने में सही पोशन न मिलना पूर नियूट्रिशन अगर बच्चे को दूद का पोशन ठीक से नहीं मिला ही तो भी बच्चे की दाथ देर से आते हैं इसलिए 6 मैने तक बच्चे को ब्रेस्ट फिर करना बहुत ज़रूरी है और इसलिए माने भी सभी पोशक तत्वों से भरपूर आहार लेना ज़रूरी है चे मैने के बाद आँ बच्चे को सॉलिड फूर की लाना शुरू करें जिसमें ज्यादा मात्रा में कैलसियम और आयन हो तीसरा है विटामिन डी और कैलसियम की कमी होने पर भी ताथ देर से आते हैं इसलिए बच्चे को सुबह की दूप में अवश्य लेके जाए और अपने डॉक्टर से कंसल करके टीधिंग पीरियड के दोरां कैल्शियम और मल्टी विटामन सीरप बच्चे को अवश्य दे चोथा है थाइराइड प्रॉब्लेम अगर आपके बच्चे को कोई थाइराइड प्रॉब्लेम है जिसकी वज़े से हर्मोन स्ठीक से नहीं बन पा रहे है तो भी बच्चे के दाथ देर से आते हैं और इस केस में सिर्फ दाथी नहीं बलकि बच्चे चलना और बोलना भी देर से सीखते हैं अगर आपके बच्चे का एक भी दूद का दाथ 14 या 15 मेने तक नहीं आता है तो एक बार आपके डॉक्टर को जरूर दिखाए अगर आप बच्चों के डेंटिस को दिखाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा लेट टीधिंग में डेंटिस बच्चे के मसडों की जांच करके एकसरे निकालते हैं जिसमें हमें पता चलता है कि बच्चे के डाथ कब तक आएंगे या कोई problem तो नहीं है बच्चे की दात आने के क्या लक्षन है और बच्चे को दात आते समय ज्यादा दर्द ना हो इस बारे में मैंने वीडियोस बनाए हैं आप प्लीज वो भी देख लीजिए इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है आपके सवाल मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू